देखो पीडीएफ कुछ बच्चे कह रहे हैं डाउनलोड, पीडीएफ के लिए मैं अभी बताऊंगा आपको। सबसे पहले समझते हैं sir new topic grade salary. Grade salary में मान लो आप हो एम्प्लॉय और आप एक, इधर ध्यान दीजिए, इधर ध्यान दीजिए, ऑफलाइन वाले जो भी बच्चे हैं, बातें बाद में। आप हो एम्प्लॉय और आप यहां पे जॉब करने के लिए गए, तो बट ऑब्वियस है जब जॉब करने के लिए जाओगे तो क्या-क्या सवाल होंगे, मैं कुछ सवाल पूछ लेता हूं। आप आए जॉब पूछने के लिए तो सबसे पहले आपको, आप लेके आओगे अपने साथ व्हाट, रिज्यूम, जिसे बायोडेटा बोल लो, कुछ भी बोल लो, आप लेके आओगे और इसके सामने रख दोगे। दोनों की बातचीत चलेगी बहुत देर तक। उसके बाद इसका क्वेश्चन सबसे पहला और रहता है कि आप पहले जहां काम करते थे, या तो आप फ्रेशर हो या तो जॉब कर रहे हो, मान लेते हैं कि जॉब कर रहे हो, तो वहां सैलरी क्या था। इसने बताया कि वहां पे सैलरी मेरा था पचास हजार रुपए, सपोज करो सैलरी क्या था यहां पे, पचास हजार रुपए सैलरी था। तो ऑब्वियस सी बात है अगर ये एम्प्लॉयर इसको पचास हजार सैलरी दे पाएगा तब तो इसे रखेगा, अगर नहीं दे पाएगा तो नहीं रखेगा। बहुत सिंपल सी बात है। सर सैलरी कितनी है इसकी, पचास हजार रुपए। अब दूसरा फिर इधर से क्वेश्चन आएगा, सर ठीक है आप मुझे अगर साठ हजार दे रहे हैं तो मैं यहां काम कर रहा हूं। अब सब कुछ जब डन हो जाएगा ना, आपस में जब सारी बातचीतें हो जाती है, डन हो जाता है, तो फिर क्या करता है ये, इसको एक लेटर देता है, जिस लेटर को लिखा जाता है ऑफर लेटर बोला जाता है। क्या बोला जाता है, ऑफर लेटर। इस ऑफर लेटर में सारे टर्म्स एंड कंडीशन, टाइमिंग, सारे रूल एंड रेगुलेशन लिखे होते हैं, ताकि आप इसे पढ़ लीजिए। साथ के साथ इस ऑफर लेटर में यह भी होता है कि अगर अभी आपकी सैलरी साठ हजार है तो अगले महीने आपकी, अगले साल, आज आपने ज्वाइन अगर अगस्त में किया है तो आपका साल कंप्लीट कब होगा, अगस्त में ही होने वाला है, एक साल पूरा ड्यूरेशन, और एक साल बाद ठीक आपका दो हजार बढ़ा दिया जाएगा, यानी आपकी सैलरी हो जाएगी साठ हजार से बासठ हजार। आपको सिर्फ एक साल का डिटेल नहीं दे दिया जाता, पांच से दस सालों का आपको डिटेल दे दिया जाता है, ताकि आप बार-बार इस बात को क्वेश्चन में ना लाओ। अब आपकी सैलरी तब तक ज्यादा तेजी से हाइक नहीं होगा जब तक आपका पोस्ट चेंज, क्योंकि बड़ी ऑर्गेनाइजेशन में बहुत एम्प्लॉय होते हैं, बहुत सारे एम्प्लॉय होते हैं हजारों की तादाद में। तो हर कोई अगर मेरे से बोले सर सैलरी बढ़ा दो, एक साल हो गए सैलरी, अगर मान लो मेरे पास पांच हजार एम्प्लॉय है तो मैं दिन भर सभी को सुनता ही रह जाऊँगा, भाई मेरी सैलरी बढ़ा दो, अच्छा ठीक है, चलो ठीक है 500 बढ़ा दिया, फिर दूसरा आएगा सर एक साल हो गए। तो अगर 5000 एम्प्लॉय है मेरे पास तो हर दिन एक साल कितने एम्प्लॉय का हो रहा होगा ये अंदाजा नहीं लगा सकते। हर दिन हो रहा होगा, हर दिन मेरे पास आएगा सर एक साल हो गया सैलरी। तो इसलिए हम पहले ही एक जॉब के टाइम पे एक स्टेट फॉर्मेट और एक स्टेट सारी चीजें बना लेते हैं जिससे कि दिक्कत नहीं होता, ठीक है ना, जिससे कि प्रॉब्लम नहीं होता है। तो सर इसको निकालते कैसे हैं और उस रिज्यूम, उस रिज्यूम कह रहा हूं, उस ऑफर लेटर में लिखा कैसे होता है वो चीजें देखिए, उसकी कहानी मैं बता रहा हूं। ऑफर लेटर में लिखा कैसे होता है, लिखा होगा सर आपने ज्वाइन किया सपोज करो एक चार को, मैं साल का शुरू का ईयर ले रहा हूं लेकिन कभी भी ज्वाइन कर सकते हो, चलो कंफ्यूज ना हो एक पांच कर देते हैं। आपने एक पांच को ज्वाइन किया, अब सैलरी जो आपकी बढ़ेगी कब बढ़ेगी, अगली बार जो एक पांच आएगा यानी एक साल कंप्लीट आपका तीस अप्रैल तक हो जाएगा। मैंने बोला आपकी सैलरी है बीस हजार, फिर हाइफन लगाया दो हजार, फिर हाइफन लगाया चौबीस हजार, फिर हाइफन लगाया तीन हजार, फिर हाइफन लगाया बीस। तो अच्छा नहीं आप समझिए अभी मैं बताऊँगा। चौबीस हजार, फिर हाइफन लगाया मैंने तीस हजार, फिर हाइफन लगाया मैंने चार हजार। अभी कोई बीच में बोले ना, सिर्फ समझिए, मैं यहाँ पे कोई कैलकुलेशन नहीं कर रहा अभी। फिर हाइफन लगाया मैंने बयालीस हजार, फिर हाइफन लगाया मैंने पांच हजार। सर ऐसे कुछ मैंने आपको डिटेल दिया। आप पहली पहली बार जॉब में जाओगे तो ये डिटेल आपको मिलेगा। अब इस डिटेल का मतलब भी तो समझ में आना चाहिए। अब जिन बच्चों ने income tax को समझा है, पढ़ा है या जॉब करा है, उन्हें तो पता चल जाएगा ये इसकी बात कर रहा है आज के बाद। जिन्होंने नहीं पढ़ा तो उसे पता ही नहीं चलेगा, पता नहीं क्या दे दिया। कहने का मतलब है सर ईयर वन, ईयर वन में आपकी सैलरी होगी बीस हजार, ध्यान दीजिएगा। ईयर टू, ईयर टू में दो हजार की इंक्रीमेंट लग जाएगी और आपकी सैलरी हो जाएगी Year three, sir year three में आपकी सैलरी हो जाएगी दो हज़ार, फिर बढ़ जाएगा चौबीस हज़ार। ईयर फोर, जैसे ही चौबीस हज़ार आपकी सैलरी होगा, अब इंक्रीमेंट जो है तीन हज़ार का लगेगा, आपका सैलरी क्या हो जाएगा? सत्ताईस। समझ रहे हो क्या ये? इसके बाद आएगा ईयर फाइव, अब आपका तीन तीन हज़ार से आपकी सैलरी कितनी हो गई? और जैसे ही आप आएँगे ईयर सिक्स, तो अब आपकी तीन हज़ार रुपए की बढ़ोतरी नहीं होगी, अब कितने बढ़ने लग जाएँगे, यानी आपकी सैलरी सीधी हो जाएगी। ईयर सेवन, ईयर सेवन में अब आपका हो जाएगा अड़तीस हजार। ईयर एट, ईयर एट के बाद हो जाएगा आपका बयालीस हजार। और ईयर नाइन, नाइन में बयालीस के बाद जो बढ़ेगा पांच बढ़ेगा, तो कितना बढ़ेगा? और मैंने इसके बाद कोई ग्रेड नहीं दिया, तो इसका मतलब हर साल आपका बढ़ता रहेगा कितना, लास्ट पांच हजार। इस तरीके से आपका सैलरी हर साल इंक्रीमेंट लगता है। आपको पूछना नहीं है मालिक से सर बढ़ा दो, थोड़ा ज्यादा बढ़ा दो, वो खुद ब खुद जो पहले से फिक्स रहता है वो बढ़ जाएगा। अब मैंने ये बोला क्या है, ये मंथली सैलरी की बात चल रही है। कौन सी सैलरी की बात चल रही है? ये नहीं कि ईयर वन लिखा है तो एक साल में बीस हजार मिलेगा, नहीं, मंथली हर महीने बीस, फिर अगले साल से हर महीने बाईस, फिर अगले साल से हर महीने चौबीस, दो दो हजार बढ़ रहे थे। लेकिन फिर मैंने देखा भैया अब तो आपका ग्रेड क्या हो गया, बढ़ गया, अब आप इस ग्रेड में आ गए हो, तो अब तीन तीन हजार रुपए बढ़ना चालू हो गया। एक लिमिट के बाद आपका ग्रेड फिर बदलेगा, फिर चार चार हजार बढ़ना चालू हो जाएगा। ये समझ में आई बात आपको? यहां तक किसी को डाउट है, समझ में आया ये क्या ग्रेड है? सर सैलरी चैप्टर में ग्रेड क्यों सिखाया जा रहा है? क्योंकि आपको सैलरी जो कैलकुलेट करना होता है ना, सैलरी जो कैलकुलेट करना होता है, हमेशा याद रखना, आपको सैलरी कैलकुलेट करना होगा वन फोर से लेके इकतीस तीन तक, इन बिटवीन द जो होगा उसको कैलकुलेट करना है, एक चार से लेके इकतीस, समझ रहे हो? अब मैंने बोला सपोज करो इसने ज्वाइनिंग किया एक पांच दो हजार अठारह में, अब आपको टैक्सेबल सैलरी निकालना है दो हजार इक्कीस और दो हजार, आपको तो बोल दिया इसका ज्वाइनिंग है दो हजार अठारह में, और दो हजार अठारह में क्या सैलरी ले रहा होगा वो, तो भैया 2019 में तो 20 रहा नहीं होगा, बढ़ गया होगा, मतलब बढ़ता गया होगा अल्टीमेटली। तो सर मुझसे पूछा गया 20, 21 और 22 का बता दीजिए क्या रहेगा। तो अब 21 और 22 ये असेसमेंट ईयर नहीं है, ये हमारा है प्रीवियस ईयर, ठीक है। कुछ बच्चों को प्रीवियस ईयर नहीं पता तो पुरानी वीडियो में मैंने डाला हुआ है, वो देख सकते हैं। चलिए मैं इसका सैलरी निकाल के दिखाता हूं सर कैसे निकलेगा इसका सैलरी। तो हमें पूरा कैलकुलेट करना होगा इस साल में एक्चुअल इसका सैलरी क्या आ रहा था। कैसे निकालते हैं सर इसका सैलरी एक्चुअल क्या आ रहा होगा? पॉइंट नंबर वन, एक पांच से लेके तीस चार, तीस चार दो हजार उन्नीस तक इसकी सैलरी रही थी। फिर एक पांच से लेके तीस चार दो हजार बीस तक इसकी सैलरी रही थी बाईस। फिर एक पांच से लेके तीस चार दो हजार इक्कीस में इसकी सैलरी थी चौबीस हजार, ठीक है ना। उसके बाद एक पांच से लेके तीस चार दो हजार बाईस तक इसकी सैलरी रही थी सत्ताईस हजार। सर हमें जो सैलरी निकालना है, सैलरी जो निकालना है, मैं जो हमें सैलरी निकालना है ना, वो सैलरी कुछ यहां बताना, थोड़ा ऊपर नीचे आगे पीछे कर रहे हैं बट कोई नहीं, समझ में आ जाएगा। सैलरी निकालना है हमें एक चार दो हजार इक्कीस से लेके इकतीस तीन दो हजार बाईस। तो देखो तीस चार दो हजार बाईस हमें इकतीस तीन दो हजार बाईस, तो यानी हमारा एंडिंग डेट तो खत्म हो गया। इसके बाद हमें कितनी सैलरी होगी जानने की आवश्यकता नहीं है। स्टार्टिंग एक चार को हुआ तो एक अप्रैल 2021 किसमें आ रहा होगा? एक अप्रैल 2021 बताइए, इसके अंदर आ रहा होगा एक अप्रैल, क्योंकि यहां पे तीस चार है तो यानी एक महीना तो इसमें आ गया। तो एक महीने तक यानी अप्रैल के महीने में इसका सैलरी जो रहा होगा, देखिए आप, क्योंकि ये तो मई आ गया, मई आ गया, हमें कब से काउंट करना है अप्रैल, तो अप्रैल तो पिछले साल में गया, तो इसकी सैलरी रही होगी एक महीने की चौबीस हजार। बाकी अप्रैल के बाद मई, जून, जुलाई, अगस्त, सितंबर, अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर, जनवरी, फरवरी, मार्च, ये सारा इसी स्लैब रेट में आ रहा है। तो इसका मतलब बाकी के ग्यारह महीने, ये तो एक महीने का है जो कि बना चौबीस हजार, बाकी के ग्यारह महीने इसकी सैलरी रही होगी सत्ताईस हजार इंटू में इलेवन। तो सत्ताईस हजार इंटू में इलेवन करेंगे तो क्या आएगा सर? सत्ताईस हजार इंटू इलेवन करके बता दीजिए आप।
290। सर इसको टोटल कर देते हैं, इसकी सैलरी आ गई तीन लाख इक्कीस। और ये सैलरी है ना सर, ये टोटल सैलरी नहीं है, ये हमेशा डिसाइड होता है बेसिक सैलरी। तो इसका सैलरी जिस साल ये आपसे पूछा गया है उस साल क्या है, तीन लाख इक्कीस हजार रुपए पूरे साल, क्योंकि हम पूरे साल का टैक्स निकालेंगे ना कि एक महीने का। तो पूरे साल का सैलरी क्या है हमारा तीन लाख। अब देखो तीन लाख इक्कीस हजार में क्या प्रॉब्लम आ गया, एक महीने की कुछ और है, ग्यारह महीने का कुछ और है। अगर मैं इसी का ज्वाइनिंग करवा देता, मान लेते हैं कि मैं बोलता जी ये आया एक जुलाई में, कहानी और बदल जाती। तो यानी सबसे पहले आपको ग्रेड का मतलब समझ में आया, हर साल कैसे कैसे इंक्रीमेंट होगा, जिस साल का सैलरी पूछा जाए कैसे निकाला जाएगा ये भी पता चला। तो एक बार फटाफट से इसको नोट करिए, फिर मैं आपको एक बुक का क्वेश्चन देता हूं, एक बुक का क्वेश्चन देता हूं आपको ग्रेड सैलरी का, आपके सामने डिस्प्ले करते हैं अभी, रुकिए। जिनके पास बुक जिन्होंने बाय कर रखा है, बुक में 4.1 है, बाकी तो मैं डिस्प्ले कर ही देता हूं। हम्म, हम्म, हम्म। अभी डिस्प्ले करते हैं क्वेश्चन। यस, ऑनलाइन भी बाय कर सकते हो। देखो दो चीजें बाय करनी है, एक तो देखो टेन ईयर तो आप लेते ही लेते हो, आपने, अ, सेकंड सेमेस्टर में भी लिया होगा। टेन ईयर में देखो मैं पीडीएफ तो दूँगा, लेकिन टेन ईयर से आपको मिल जाएगा एक हार्ड कॉपी सारे चार्ट के। इसके अंदर हर एक चैप्टर से पहले चार्ट मैंने लगा दिए हैं। एक तो ये बेनिफिट मिल जाएगा सर। दूसरा, मैंने कहा कि मैं बुक गिरीश आहूजा और उसके भी क्वेश्चन कराऊँगा, जैसे अब जो मैं क्वेश्चन कराऊँगा वो बुक से करा दूँगा, ताकि आपका बुक भी होता रहे और टेन ईयर के एक समरी चार्ट भी आपको मिल जाए। बुक में तो नहीं दे रखा, समरी चार्ट बहुत बड़ा है, मैंने शॉर्ट फॉर्म में बताया। दूसरा, ताकि आपको साथ के साथ टेन ईयर के मैं क्वेश्चन भी करा दूँ, तो दोनों चीजें होंगे, एग्जाम के क्वेश्चन भी हो रहे होंगे, बुक के भी क्वेश्चन हो रहे होंगे और रिवाइज भी हो रहा होगा, इसलिए। तो चलिए आपको एक क्वेश्चन देते हैं करने के लिए, नोट कर लिया हो तो ठीक, नहीं तो मैं नोटिंग के लिए थोड़ा वक्त दे दूँगा। एक क्वेश्चन मैं आपके सामने लेके आता हूँ।
सर क्वेश्चन बिल्कुल आज सत्रह तारीख है, आपके बुक का ही है। 4.1 सैलरी चैप्टर निकालिए और उसका 4.1, हालाँकि आंसर बाद में दिखाएँगे, पहले आपको क्वेश्चन करने के लिए देते हैं। एक मैं करके दिखा दूँगा ये। सर ये रहा पहला क्वेश्चन। देखिए थोड़ा कम हो सकता है विजुअल हो, अगली क्लास से मैं पूरा टाइप करके ही करवा लूँगा इसको सारे क्वेश्चन। यस 10 ईयर मार्केट में अवेलेबल होगा, नियर बाय शॉप पे जाइएगा मिल जाएगा आपको। देखिए क्वेश्चन विजुअल हो रहा है, ठीक है। हो सकता है कुछ बच्चों को प्रॉब्लम हो, थोड़ा मैंने इसको स्ट्रेस कर दिया इसलिए। क्वेश्चन क्या कहता है, अभी डाउट जो है, जो बच्चे हैंड रेज कर रहे हैं अभी लेते हैं। एक्स ने कहा ज्वाइन किया सर्विस, ग्रेडिंग था 12,000, फिर 300, फिर 13,800, फिर 400, फिर 17,800। ज्वाइन किया एक छह को इसने। कंप्यूट इसका सैलरी बताइए 22-23 के लिए, यानी आपको एक चार दो हजार इक्कीस से लेके इकतीस तीन दो हजार बाईस तक में इसको कितना सैलरी मिला होगा वो आपको बताना है। ज्वाइनिंग डेट कब की है, तो एक छह को ज्वाइनिंग है तो बढ़ेगा कब, लास्ट साल होगा इकतीस पांच को इसका खत्म, एक साल यही होगा। और ग्रेडिंग देखिए 12 और 300, मतलब 300 300 बढ़ेगा, तीन सौ तेरह हजार आठ सौ जैसे पहुंचेगा, बढ़ना कितना चालू हो जाएगा इसका 400, 800 के बाद नहीं दिया हुआ, इसके बाद 400 ही 400 बढ़ता रहेगा। लास्ट बारह चार सत्रह आठ सौ दे रखा है। आप एक बार करके दिखाइए, कर पाएँगे इसे क्वेश्चन को? जल्दी करिए फिर मैं देखता हूं। देखते हैं आपको पिछले वाला टॉपिक समझ में आया या फिर नहीं आया। ओहो, इसको बड़ा छोटा भी नहीं कर पा रहे, अगली क्लास से पूरा टाइप ही करवा लेंगे क्वेश्चन। हाँ 2010 में ज्वाइनिंग किया था इसने।
यानी दस से इंक्रीमेंट देखना है आपको। मैं भी करता हूँ आपके साथ साथ, आप करते रहिए, मेरे मत देखिएगा, मैं यहाँ पे कर रहा हूँ धीरे धीरे। भाई अपना अपना करना है, मेरा नहीं देखना, मैं तो गलत कर रहा हूँ।
लाइव वाले बच्चों का जवाब आ गया एक लाख अट्ठासी हजार आठ सौ, कुछ ने दिया दो सत्रह छः सौ, रिया ने जवाब दे दिया। मेरी गलत है, चलिए देखिए देखते हैं। बारह तीन सौ छः सौ, ओके चलिए आप करिए देखते हैं। नौ सौ आएगा ना पहले तो, तीन सौ बढ़ गए, छः सौ बढ़ गए। भाई सभी को मौका दिया जा रहा है, करें।
देखिए आपका आंसर ये आ रहा है, नहीं आ रहा है। जिन जिन बच्चों ने लाइव क्लास में काफी बच्चों का ये आंसर आ चुका है, सभी का आंसर ठीक है जिसका ये है सामने। बाईस तेईस असेसमेंट ईयर है, तो मैंने बताया प्रीवियस ईयर इक्कीस बाईस हो जाएगा। हमेशा प्रीवियस ईयर का निकालते हैं। 188 किस किस का आ गया? दिया का आ गया था, रिया, दीप, शिवांगी, पारस जैन, अदिति शर्मा, प्रियंका कुकरेजा और, और, और सुहानी का गलत हो गया, शायद आगे साल का निकाल दिया सुहानी ने। कर लिया, समझा दूं एक बार सर। देखिए ज्वाइनिंग एक छः दो हजार दस में था, तो एक छः दो हजार दस देखते जाइएगा, एक छः दो हजार दस में ज्वाइनिंग था, तो एक छः दो हजार दस के बाद इकतीस पाँच पूरा साल हो जाता है इसका एक। यहाँ पे इसकी सैलरी होती है कितनी सर? बारह हजार। क्वेश्चन कहता है जी बारह हजार में हर साल की इंक्रीमेंट लगनी है तीन सौ रुपए। इसके बाद जून से मैं इधर इधर का ईयर ले लेता हूं, ग्यारह के बाद आएगा बारह, लेकिन इकतीस पांच आएगा, तीन सौ बढ़ गए। फिर तेरह आ गया हमारा, तेरह के अंदर फिर तीन सौ बढ़ गए, बारह छह सौ। फिर चौदह आ गया, फिर बारह नौ सौ, पंद्रह आ गया, बारह दो सौ, तेरह दो सौ, सोलह में फिर तीन सौ बढ़ाया, तेरह पांच सौ। कब तक बढ़ाना है? जब तक तेरह आठ सौ के सिचुएशन को रीच ना कर लो। इकतीस सत्रह को तेरह आठ सौ हुआ, इसके बाद इसका स्लैब रेट चेंज और ये आ गया इसके अंदर।
अब चार सौ रुपए इसके अंदर इंक्रीमेंट लगाए, ध्यान से देखो तो बारह सौ हो गया इंक्रीमेंट, यानी चौदह दो सौ। फिर चार सौ बढ़ाएँगे चौदह छह सौ, फिर चार सौ बढ़ाएँगे पंद्रह, फिर चार सौ बढ़ाएँगे तो ये आ गया। अब लास्ट में कहानी घूम फिर के पता है कहाँ आई? हमारा जो ईयर निकालना है ना, वो ये दोनों साल के अंदर इन्वॉल्व है, इन दोनों साल में, क्योंकि हमें निकालना है 21 अप्रैल, तो सर 21 अप्रैल तो यहीं पे है, अप्रैल भी यहाँ पे है, मई, मई, मई दो महीने, तो पंद्रह चार सौ को दो से गुना करा दो महीने में, बाकी के पता है दस महीने तो अगले में ही जाना है, तो दस महीने, तो टोटल सैलरी हमारा ये आ गया बेसिक। सुहानी का एक डाउट है, बोलिए सुहानी क्या डाउट है, टाइप कर दीजिए आप। क्लियर है हर बच्चों को? आप इसके आंसर देखो, वैसे तो मैंने बुक का इमेज क्लिक किया है, आपको अगर विजुअल हो तो इसका आंसर देख सकते हैं। इन्होंने पूरा वैसे ही ये करके दिखाया है जो कि हमने नॉर्मली किया है। सिर्फ ग्रेड सैलरी निकालने को नहीं आएगा एग्जाम में, इसकी चिंता मत करो, अभी तो सिखाया जा रहा है वन बाय वन। इसके बाद लास्ट डे, ड्यू डेट, ये सारी चीजें बताई जाएगी। अगली क्लास से कोशिश करूँगा कि इसको अच्छे से फॉर्मेट में अलग से कोई क्वेश्चन दूँ। हाँ, ये साल पंद्रह हजार चार सौ को दो से क्यों मल्टीप्लाई किया? क्योंकि वो इस वाले साल के अंदर आ रहा है और दो ही महीने आ रहा है, अप्रैल और मई, जून से तो इधर पहुँच गया वो। अभी रुक जाइए बताते हैं सर। मल्टीप्लाई टू, देखिए इस वाले साल में 2021 आ रहा है तो दो महीने इस साल के अंदर रुक रहा है और जून में यहाँ से स्टार्ट हो रहा है, ठीक है ना। तो अभी इससे रिलेटेड क्वेश्चन मैं एक क्वेश्चन दूँगा, जिनके पास किताब है, जिन बच्चों के पास बुक है, बुक के अंदर 4.2 कर लेंगे आप, बुक के अंदर 4.2 होमवर्क में, इसमें भी आपको निकालना है। इसके बाद हम सीखेंगे सर बेसिस ऑफ सैलरी। हाँ और क्वेश्चन मैं डाल दूँगा कुछ सिंघानिया के, कुछ और अलग से मैं बना के। और कल संडे है, कल तो टाइपिस्ट आएगा नहीं तो टाइप हो नहीं पाएगा, तो मैं मंडे डेफिनेटली डाल दूँगा या इमेज क्लिक करके ही डाल दूँगा आपके एप्लीकेशन में प्रैक्टिस के लिए। नहीं, कुछ क्वेश्चन जो बुक से है वो मैं बुक से अलग से बता रहा हूँ, उसके अंदर अभी डाले नहीं, अभी बुक अपडेट कर रहा हूँ मैं उस बुक को, तो जल्दी ही इस टाइप के भी क्वेश्चन उसमें आने लग जाएँगे।
ठीक है, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। Okay, good night. Hopefully आज कोई डाउट होगा नहीं, अभी आपको रिकॉर्डेड और पीडीएफ फॉर्मेट में मिल भी जाएगा।